Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT आज की अध्याय में हम आपको बताएंगे कि टेली प्राइम में account groups और subgroups की आवशिक्ता क्यों होती है और इन्हें कैसे बनाते हैं साथ ही बताएंगे कि group summary क्या है और उसे कैसे देखते हैं इस topic को समझने के लिए हमने अपनी एक company open कर ली है इसमें हम जिस तरह काम करके बता रहे हैं ठीक उसी तरह आप भी अपनी company में काम कर सकते हैं चलिए पहले समझते हैं कि groups और subgroups की आवशिक्ता क्यों होती है पहले हमारा website छूटा था तो हमारे पास कुछ ही customers थे पर अब हमारा website बड़ा होता जा रहा है अब हमारे customers उत्तरप्रदेश, मध्यप्रदेश और महाराश्र में भी है शुरू से हम अपने सभी customers के ledgers sundry data group के अंतरगत बना रहे हैं आए पहले एक बार group summary के द्वारा sundry data यानि सभी देनदारों की report देख लेते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं, reports के अंतरगत, display more reports के लिए d press करें यहां account books के लिए a press करें, अब group summary के लिए g press करें लिस्ट of groups आ रही है, यदि आप सभी groups की report एक साथ देखना चाहते हैं तो primary select करें या फिर जिस group की report देखना चाहते हैं उससे select करें हम sundry data select कर रहे हैं देखें sundry data's group के report आ रही है यहां हम आपको बता दें कि समझने में आसानी हो, इसलिए हमने अपनी सभी customers के नाम के साथ उनकी city और state के नाम भी लिख दिये हैं नाम के आखिर में उनके closing balance भी दिखाई पढ़ रहे हैं इस report के बारे में हम आपको आगे विस्तार से समझाएंगे ऐसी स्थिती में हमें इस काम को करने में समय लगेगा और यदि कर भी लेंगे तो गलती होने की संभावना बनी रहेगी यदि हम इस तरह के काम को बगएर गलती के शिगरता से करना चाहते हैं कर द्यदः तो उसके लिए हमें इस संड्री डेटरूप नतर्गत उत्तरप्रदेश मधिप्रदेश और माहराश्र के अलग अलग ग्रूप बनाने होंगे और उनके अंतरत कस्टुमर्स के लेजर्स बनाने होंगे और यदि पहले से ही लेजर्स बने हुए हैं तो उन लेजर्स को अल्टर करके उन्हें संबंधित प्रदेश के ग्रुप के अंतरगत लाना होगा। आये इसे हम एक चार्ट की सहायता से समझ लेते हैं। यहां हमने संब्री डेटर्स ग्रुप के अंतरगत, UP कस्टमर्स, MP कस्टमर्स और महराष्ट कस्टमर्स के स्टेट वाइस तीन अलग-अलग ग्रुप्स बनाए हैं। और उनकी अंतरगत हमें संबंधित क्षेत्र के कस्टमर्स के लेजर्स भी लाना होंगे। ध्यान रखें, हम जिस तरह से स्टेट के ग्रुप्स बना रहे हैं, आप चाहें तो अपने एरिया के स्टमर्स के हिसाब से भी अलग-अलग ग्रुप्स बना सकते हैं। इसे ये होगा कि हम आसानी से ये देख सकेंगे कि किस सल्समें के द्वारा कितनी उधारी आना है। आगे बढ़ने से पहले हम आपको यात इला दें कि हमने बेसिक लेवल की वीडियो नंबर 25 में बताया था कि इन्वेंटरी यानि स्टॉक के लिए स्टॉक ग्रुप और सब ग्रुप के आवशकता क्यों होती है और इन्हें कैसे बनाते हैं। और वीडियो नंबर 26 में बताया था कि स्टॉक ग्रुप को आल्टर और डिलीट कैसे करते हैं। ठीक। उसी तरह आप लेजर्स के लिए बनाए गए ग्रुप पर भी काम कर सकते हैं। तो आईए पहले ग्रुप बना लेते हैं। ग्रुप बनाने के दो तरीके हैं। पहला है सिंगल ग्रुप बनाना। इसे हम इसी वीडियो में आगे समझेंगे। और दूसरा है मल्टिपल ग्रुप्स बनाना। इसके द्वारा हम एक बार में बहुत से ग्रुप्स बना सकते हैं। उसके लिए Master के अंतरगत Chart of Accounts पर जाएं। Group पर जाकर Enter Press करें। यहां Multi Master के लिए Alter और H Press करें। Multi Create selected है, Enter Press कर दें। Under Group में Sundry Data Select करें, क्योंकि हमें इसी Group में सब Group बनाने हैं। यहां Name of Groups में उन Groups के नाम टाइप करें जो आ बनाना चाहते हैं। इसी तरह आप उपर सेलेक किये गए Group में कितने भी सब Groups बना सकते हैं। आखिर में Ctrl और A प्रेस करके स्क्रीन को Accept कर लेते हैं। देखे, स्क्रीन को Accept करते ही हम Chart of Accounts पर आ गए हैं। यहां हमारे द्वारा बनाये गए सभी Groups Sunry Datus Group के अंतरकर दिखाई दे रहे हैं। अब हमें पहले से बने सभी Customers के Legers को Alter करके संबंधित Group में लाना होगा। Legers में Alteration करना हम आपको डीटेल में अपनी Video No.17 में बता चुके हैं। Legers में एक साथ Alteration करने के लिए Chart of Accounts पर जाएं। यहां Legers Selected है, Enterprise करें। यहां Multimaster के लिए Alter और Edge प्रेस करें। अब Multi Alter पर जाकर Enterprise करें। अब यहां हमें वो Group से लेक्ट करना होगा जिसके अंतरकर बने Legers में हम Alteration करना चाहते हैं। हम Sunry Data से लेक्ट कर रहे हैं। यहां Multilager Alteration स्क्रीन आ रही है और Name of Leger में सभी Customers के नाम आ रहे हैं। और उनके आगे Under में वे किस Group में बने हैं उस Group का नाम आ रहा है। हमें Group चेंज करना है तो Enterprise करके आगे बढ़ेंगे। अब Under में जिस State का वो Customer है वो Group सेलेक करेंगे। जैसे कि Akshay Enterprises महराश्र का Customer है तो यहां हम महराश्र Customers सेलेक कर रहे हैं। इसी तरह हम सभी Customers के Group बदल लेते हैं। देखिए हमने सभी Customers के Groups बदल दिये हैं। अब इस स्क्रीन को Accept कर लेते हैं। आए अब फिर से Sunry Datus Group की रिपोर्ट देख लेते हैं। डीटेल रिपोर्ट देखने के लिए Alter और F5 Keys को प्रेस करें। यह देखिए Sunry Datus की रिपोर्ट आ रही है। इसमें किस स्टेट में किस Customers से क्या लेना है यह सपश्ट दिखाई पढ़ रहा है। अब यदि आप सिर्फ किसी एक ही स्टेट की रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो F4 प्रेस करके उस Group का नाम सेलेक करें। हम MP Customers Group सेलेक कर रहे हैं। देखिए ऐसा करते ही हमें सिर्फ MP Customers की डिटेल्स मिल गई हैं। अमान लीजिये हम चाहते हैं कि हमारे मुंबई में बहुत से Customers हैं। इसलिये उनकी यानि Mumbai Customers की रिपोर्ट अलग से भी दिखे। और तो उसके लिए हमें मुंबई कस्टमर्स के नाम से एक सब ग्रुप महराश कॉस्टमर्स Group के अंतरगत बनाना होगा। चलिए बताते हैं कैसे, ये काम हम single group creation की साहता से कर रहे हैं, हम gateway of tally पर है, master के अंतरगत create पर जाएं, group already selected है, enterprise करेंगे, नाम में आप जो group बनाना चाहते हैं, उसका नाम type करें, हमने type किया Mumbai customers, enterprise करके आगे बढ़ें, under में वो group select करें, जिसके अंतरगत आप ये group बनाना चाहते हैं, हम महराश्र customers select कर रहे हैं, अब control और A press करके इसे accept कर लेते हैं, Mumbai customers group बनाने के पाद, हमें पहले बताय अनुसार, हमारे Mumbai के सभी customers के जो lasers हैं, उनके group बदलना होंगे, हम सिर्फ Mumbai के customers के lasers के group महराश्र customers से बदल कर, Mumbai customers कर रहे हैं, एक विशेश बात ही है, अब हम जब भी नए customers के lasers बनाएंगे, तो उन्हें sundry data की जगह, UP customers, MP customers, महराश्र customers या Mumbai customers ग्रुप के अंतरगत बनाएंगे, या अपनी ज़रूरत के अनुसार इस तरह के और भी groups बनाकर उनके अंतरगत बनाएंगे, आए फिर से रिपोर्ट देखते हैं, F2 प्रेस करके हम पूरे वर्ष का पीरियड ले रहे हैं, अब डीटेल रिपोर्ट के लिए अल्टर और F5 प्रेस करें, यहां Mumbai customers की डीटेल नहीं आ रही है, उसके लिए F12 प्रेस करके यहां Expand All Levels in Detailed Format को Yes करके इस स्क्रीन को Accept करें, यह देखे पूरी रिपोर्ट आ रही है, अब यदि आप सर्फ किसी एक स्टेट या अकेले Mumbai के customers की रिपोर्ट देखना चाहते हैं, तो F4 प्रेस करके उस group का नाम सेलेक करें, हम Mumbai customers सेलेक कर रहे हैं, यह देखे सिर्फ Mumbai customers की रिपोर्ट आ रही है, वैसे तो हम आपको group summary देखना बता चुके हैं, पर यदि आप अपने customers की ज्यादा details देखना चाहते हैं, जैसे कि उनका opening balance क्या था, उसको कितना माल गया, उसका कितना payment आया, अब क्या लेना बागी है, तो उसके लिए इस screen को configure करना होगा, उसके लिए हम F12 प्रेस कर रहे हैं, और यहां show opening balance को yes, और show transaction को yes कर रहे हैं, यह देखिए show closing balance पहले से yes है, इसे हम ऐसा ही रहने देंगे और इस screen को accept कर लेते हैं, देखिए ऐसा करते ही पूरी detail आ गई है, इस वीडियो में हमने जिस तरह से groups create करना बताया, पहले से बने हुए किसी भी group के अंतरगत groups बना सकते हैं, यहां एक और मातपून बात बता दें, वैसे तो telly ने हमें 15 primary groups पहले से ही बना कर दिये हैं, और इसके अलावा कोई primary group बनाने की जरुरत प्राया नहीं होती, फिर भी यदि आप कोई primary group बनाना चाहते हैं तो वो भी बना सकते हैं, चलिए बता देते हैं कैसे, master के अंतरगर्द create पर जाएं, group already selected है, enter press करें, जिस नाम से आप group बनाना चाहते हैं वो नाम type करें, enter press करते हुए under में primary select करें, ऐसा करते ही nature of groups की list दिखाई पड़ेगी, इसमें आप अपनी जरूरत अनुसार group का nature select कर सकते हैं, अब इस screen को accept कर लें, ऐसा करते ही आपका नया primary group बन जाएगा, तो इस वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद